दोस्तों, Emile Gaboriau ने लिखी हुई कई सारी डिटेक्टिव स्टोरीज आज भी फेमस है, तो उन्हीं की ये स्टोरी है The Accursed House. स्टोरी का मेन आइडिया ये है कि जनरली आप सोचते हो कि अगर आप दूसरे लोगों का अच्छा करोगे तो वो लोग आपके बारे में अच्छा सोचेंगे, साथ ही आपका भी अच्छा करेंगे, उसे प्रॉफिट होगा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि अगर आप दूसरे लोगों के बारे में कुछ अच्छा सोचते हो या फिर अच्छा करते हो तो आपको नुकसान भी हो सकता है। तो उसी आइडिया के ऊपर ये पूरी स्टोरी है। So let's start the story. Story का हीरो है विकॉम्टे डी बी, जो कि एक चार्मिंग और यंग मैन है। शांति से तीस हज़ार की इनकम के साथ रह रहा है। उसी दौरान उसे पता चलता है कि उसके कंजूस अंकल की डेथ हो गई है, जो कि खुद के लिए टोटल दो मिलियन यानी बीस लाख की प्रॉपर्टी छोड़ गए हैं। अपने अंकल की प्रॉपर्टी के कागज़ जब वो चेक कर रहा होता है तब उसे पता चलता है कि उसके अंकल ने 1849 में तीन लाख फ्रैंक्स का मकान खरीदा था। गाइस, फ्रैंक्स क्या होता है? जैसे हमारे इंडिया में रुपीज़ होता है वैसे वहाँ फ्रैंक्स। तो तीन लाख फ्रैंक्स का मकान खरीदा था और जिसमें रहने वाले किराएदारों से वो बयासी हज़ार किराया लेते थे साल का, यानी eighty two thousand per year. ये जान के विकोमटे डी को काफ़ी बुरा लगता है कि इतना सारा किराया, मैं एक किराया कम कर दूंगा, बिकॉज वैसे भी मैंने कमाई हुई तो ये प्रॉपर्टी है नहीं, तो मैं अगर किराया कम कर दूंगा तो मुझे उसमें रहने वालों की दुआएं लगेगी। इसलिए वो उस मकान के केयरटेकर बर्नार्ड को कहता है कि इन किराएदारों से कह दो कि आज से इनका किराया मेरे अंकल जितना लेते थे इससे तीन गुना कम लिया जाएगा। ये सुन के केयरटेकर को सदमा लगता है कि मालिक विकोमटे पागल हो गए क्या? फिर उसे यकीन नहीं आता कि उसने गलत सुना है या फिर गलत समझा है। इसलिए विकोमटे बोलता है कि इन लोगों को कह दो कि कल से तुम्हारा किराया कम हो जाएगा। अब जब बर्नार्ड घर जाता है एकदम निराश होकर, तब उसकी वाइफ है मैडम बर्नार्ड और उसकी बेटी अमांडा बातें कर रहे होते हैं। तो बर्नार्ड है वो अपनी वाइफ को बोलता है इस बारे में। तो मैडम बर्नार्ड उसे कहती है कि ऐसा कोई इंसान पागल नहीं होता, मुझे लगता है कि तुम शराब पीकर वहाँ गए होगे, इसलिए तुम्हें किराया बढ़ाने की जगह किराया कम करना है ऐसा सुनाई दिया होगा। एक काम करती हूँ, मैं ही सुबह वहाँ जाके विकोमटे से ये बात कंफर्म कर लेती हूँ। फिर सुबह मैडम बर्नार्ड विकोमटे से किराए के बारे में पूछती है कि क्या सच में किराया कम कर दिया है? तो विकोमटे बताता है हाँ जी बिल्कुल। वहाँ से वापस आकर बर्नार्ड और मैडम बर्नार्ड सोचते हैं कि कहीं मालिक विकोमटे पागल तो नहीं हो गए, हमें ज़रूर ये बात उसके रिश्तेदारों से बतानी चाहिए। लेकिन ये ख्याल वो बंद रखती है। और दूसरी सुबह मैडम बर्नार्ड उस बिल्डिंग के टोटल तेईस किराएदारों को बताती है। वो बिल्डिंग में तेईस किराएदार रहते थे, तो उनको बताती है। मैडम बर्नार्ड के चले जाने के बाद ये तेईस किराएदार सोचते हैं कि विकोमटे पागल तो नहीं है कि ये सब करे हमारे लिए।
किराया कोई कम थोड़ी करता है, क्या कारण रहा होगा इसके पीछे? फिर थोड़े दिन के बाद अफवाहें फैलने लगती है बिल्डिंग में। कोई कहता है कि ज़रूर विकोमटे ने कोई पाप किया होगा और अब इसका प्रायश्चित कर रहा है। तो कोई कहता है कि मुझे कभी कभी रात को इस मकान में अजीबोगरीब आवाज़ें आती है। तो कोई ऐसी अफवाह फैलाता है कि इस मकान के नीचे कभी धक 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 आवाज़ें आती है। ज़रूर मकान के नीचे सुरंग है जिसमें कोई गैर कानूनी काम हो रहा है। तो कोई कहता है कि इसके नीचे एक सिक्के बनाने की फैक्ट्री बनाई होगी। कोई कहता है कि इस मकान में कोई रशियन जासूस रह रही है। तो दूसरा बोलता है, नहीं, ऐसा नहीं है, हकीकत में इस मकान में भूत है। कोई ऐसा भी बोलता है कि विकोम्टे थोड़े दिनों के बाद यहाँ इस बिल्डिंग के आसपास आग लगा देगा और फिर इंश्योरेंस कंपनी से पैसे वसूल करेगा। अब आपको जान के काफ़ी हैरानी होगी कि थोड़े दिनों के बाद सभी किराएदार मकान छोड़कर चले जाते हैं और मकान हो जाता है एकदम खाली, पुराना, आसपास घास उग जाती है, फर्नीचर बिगड़ जाता है, लोहे पे जंग लग जाती है और लास्ट में तो दरवाजे पे बोर्ड लगाना पड़ता है कि इस मकान को किराए पर देना है। साथ ही वो मकान ही नहीं बल्कि उसके आसपास जितने भी मकान थे उसका रेट एकदम डाउन हो गया, दाम एकदम कम हो गए। तो गाइज़ ये स्टोरी थी पूरी समरी के तौर पर मैंने समझाई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.